Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 26 जून 2024 और 26 जून 2024 से रिलेटेड current affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी current affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग current affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में छिहत्तर हजार करोड़ रुपए के ऑल वेदर वधावन बंदरगाह को मंजूरी दी है? Union cabinet has approved the rate seventy six thousand crore all weather Vadhavan port in which state? First option है महाराष्ट्र, सेकेंड ऑप्शन है तमिलनाडु, थर्ड ऑप्शन है उड़ीसा, फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में छिहत्तर हजार करोड़ रुपए के ऑल वेदर वधावन बंदरगाह को मंजूरी दे दी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र राज्य में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली कैबिनेट ने महाराष्ट्र के वधावन में छिहत्तर हजार दो सौ करोड़ रुपए की लागत से ग्रीन फील्ड डीप ड्राफ्ट बंदरगाह के विकास को मंजूरी दे दी है। बंदरगाह में नौ कंटेनर टर्मिनल होंगे, जिनमें से प्रत्येक एक हजार मीटर लंबा होगा। तटीय बर्थ सहित चार बहुउद्देशीय बर्थ, चार तरल कार्गो बर्थ, एक रोरो बर्थ और एक तटरक्षक बर्थ होंगे। यह बंदरगाह भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे और अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे के माध्यम से निर्यात और आयात में सहायता करेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मैसूर में राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का उद्घाटन किसने किया है? Who has inaugurated the national yoga olympiad in Mysore? First option है नरेंद्र मोदी जी ने, सेकेंड ऑप्शन है सिद्धारमैया ने, थर्ड ऑप्शन है थावरचंद गहलोत ने, या फोर्थ ऑप्शन है द्रौपदी मुर्मू ने।
बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी सिद्धारमैया ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत ने मैसूर में राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का उद्घाटन किया। पिछले वर्ष जनवरी में राष्ट्रीय युवा महोत्सव के दौरान राज्य में एक विशाल योग कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिससे नया गिनीज विश्व रिकॉर्ड स्थापित हुआ था। उन्होंने बताया कि राज्य सरकार हर घर योग के माध्यम से कर्नाटक को भारत का अग्रणी योग साक्षर राज्य बनाने की दिशा में काम कर रही हैं। हमारे प्राचीन शास्त्रों में बताए गए योग को अब वैश्विक मान्यता मिल गई है, जिससे भारत योग के गुरु के रूप में स्थापित हो गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के Reuters Institute for the Study of Journalism R I S J द्वारा सैंतालीस देशों में किए गए सर्वेक्षण के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे भरोसेमंद प्रमुख समाचार मीडिया ब्रांड है? According to a 47 country survey conducted by Reuters Institute for the Study of Journalism, Oxford University, which of the following is the most trusted major news media brand in India? First option है इंडियन एक्सप्रेस, सेकेंड ऑप्शन है इकोनॉमिक टाइम्स, थर्ड ऑप्शन है द हिंदू या फोर्थ ऑप्शन है टाइम्स ऑफ India. जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Times of India. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के Reuters Institute for the Study of Journalism द्वारा सैंतालीस देशों में किए गए सर्वेक्षण के अनुसार टाइम्स ऑफ India भारत में सबसे भरोसेमंद प्रमुख समाचार मीडिया ब्रांड है। संस्थान द्वारा वार्षिक प्रकाशन डिजिटल न्यूज रिपोर्ट 2024 के हिस्से के रूप में जारी किए गए सर्वेक्षण में पाया गया है कि टीओआई का ट्रस्ट स्कोर इकहत्तर था। टीओआई ने 2021 और 2022 में भी सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान हासिल किया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जून 2024 में आरबीआई के कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स द्वारा वित्तीय लचीलेपन पर वैश्विक सम्मेलन का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? In June 2024, the second edition of the Global Conference on Financial Resilience was organized by the College of Supervisor of RBI in which city? First option है बेंगलुरु, सेकंड ऑप्शन है न्यू दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है हैदराबाद, फोर्थ ऑप्शन है मुंबई। बताइएगा दोस्तों, जून 2024 में आरबीआई के कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स द्वारा वित्तीय लचीलेपन पर वैश्विक सम्मेलन का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, मुंबई शहर में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने वित्तीय संस्थानों में कृत्रिम बुद्धिमत्ता, मशीन लर्निंग और बिग डेटा एनालिटिक्स जैसी उन्नत और उभरती प्रौद्योगिकियों की परिवर्तनकारी क्षमता पर जोर दिया। वित्तीय लचीलेपन पर वैश्विक सम्मेलन का दूसरा संस्करण मुंबई में आरबीआई के कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स द्वारा आयोजित किया गया। गवर्नर दास ने उभरती चुनौतियों से निपटने के लिए वित्तीय क्षेत्र द्वारा अनुकूली और दूरदर्शी दृष्टिकोण अपनाने के महत्व पर प्रकाश डाला है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण का नया सचिव किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new secretary of Telecom Regulatory Authority of India? First option है गौरव बनर्जी, सेकेंड ऑप्शन है जेठा अहीर, थर्ड ऑप्शन है इंद्रमणि पांडे, फोर्थ ऑप्शन है अतुल कुमार चौधरी। बताइएगा दोस्तों, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण का नया सचिव किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, Atul Kumar Chaudhary. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सरकार ने अतुल कुमार चौधरी को भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण का नया सचिव नियुक्त किया है।
उन्होंने वी रघुनंदन का स्थान लिया, जो 31 मई को सेवानिवृत्त हुए। चौधरी आईआईटी रुड़की से स्नातक हैं और उन्होंने आईआईपीए दिल्ली से सार्वजनिक नीति एवं प्रशासन में स्नातकोत्तर डिप्लोमा किया है। उन्होंने बीएसएनएल और दूरसंचार विभाग के कार्मिक मानव संसाधन प्रशासन लाइसेंसिंग सतर्कता विंग में विभिन्न पदों पर कार्य किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, New India Insurance Company का सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the CMD of New India Insurance Company? First option है गिरजा सुब्रमण्यम, सेकेंड ऑप्शन है जेठा अहीर, थर्ड ऑप्शन है विनोद गनात्रा, फोर्थ ऑप्शन है राजप्रीत सिंह। बताइएगा दोस्तों, न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी का सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A Girija Subramaniam ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सरकार ने गिरिजा सुब्रमण्यम को सबसे बड़ी सामान्य बीमा कंपनी न्यू इंडिया इंश्योरेंस का अध्यक्ष एवं प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया है। सुब्रमण्यम के पास सांख्यिकी में स्नातक की डिग्री है। वह भारतीय बीमा संस्थान की फेलो सदस्य हैं और चार्टर्ड इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट लंदन की एसोसिएट सदस्य भी हैं। वह भारतीय बीमा संस्थान की फेलो सदस्य हैं और चार्टर्ड इंश्योरेंस संस्थान लंदन की एसोसिएट सदस्य भी हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत संचार निगम लिमिटेड के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the director of Bharat Sanchar Nigam Limited? First option है गौरव बनर्जी, सेकेंड ऑप्शन है जेठा अहीर, थर्ड ऑप्शन है विनोद गनात्रा, फोर्थ ऑप्शन है सुधाकर राव पापा। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D Sudhakar Rao Papa. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। सुधाकर राव पापा को भारत संचार निगम लिमिटेड का निर्देशक नियुक्त किया गया है। वर्तमान में वह इसी संगठन में संयुक्त मुख्य महाप्रबंधक चेन्नई दूरसंचार जिला सर्किल के पद पर कार्यरत हैं। पापा को बीएसएनएल लिमिटेड के निर्देशक के पद के लिए 11 उम्मीदवारों की सूची में से चुना गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पूर्व तेज गेंदबाज डेविड जॉनसन का हाल ही में बावन साल की उम्र में निधन हो गया, वह किस देश से थे? Former fast bowler David Johnson died recently at the age of 52. He was from which country? First option है भारत, सेकेंड ऑप्शन है बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, फोर्थ ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका। बताइएगा दोस्तों, पूर्व तेज गेंदबाज डेविड जॉनसन का हाल ही में बावन साल की उम्र में निधन हो गया है, वह किस देश से थे? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारत देश से थे। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत के पूर्व तेज गेंदबाज डेविड जॉनसन का बावन वर्ष की आयु में बेंगलुरु में बालकनी से गिरने से निधन हो गया। कर्नाटक के दाएँ हाथ के तेज गेंदबाज का जन्म 16 अक्टूबर को 16 अक्टूबर 1971 को अरासीकेरे क्षेत्र में हुआ था। उन्होंने 1990 के दशक के मध्य में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत का प्रतिनिधित्व किया। उन्होंने अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण किया और कुल दो टेस्ट मैचों में हिस्सा लिया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत सरकार द्वारा 2024-25 कृषि विपणन मौसम के लिए मक्का के लिए घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी क्या है? What is the minimum support price announced by the government of India for maize for the 2024 to 2025 agricultural marketing season? First option है 2125 पर क्विंटल, सेकेंड ऑप्शन है 2025 पर क्विंटल, थर्ड ऑप्शन है 3421 पर क्विंटल, फोर्थ ऑप्शन है 2225 पर क्विंटल। बताइएगा दोस्तों, भारत सरकार द्वारा 2024-25 कृषि विपणन मौसम के लिए मक्का के लिए घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी क्या है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी 2225 पर क्विंटल। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति ने विपणन सीजन 2024-25 के लिए खरीफ फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य को मंजूरी दे दी है। सरकार ने किसानों को उनकी उपज का लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करने के लिए विपणन सीजन 2024-25 के लिए खरीफ फसलों के एमएसपी में वृद्धि की है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है friends, Copa America football tournament के 48वें संस्करण की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? Which country is hosting the forty eighth edition of the Copa America football tournament? First option है ऑस्ट्रेलिया, सेकेंड ऑप्शन है रूस, थर्ड ऑप्शन है जापान, फोर्थ ऑप्शन है यूएसए। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, यूएसए देश कर रहा है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट का 48वां संस्करण संयुक्त राज्य अमेरिका में शुरू हुआ। कोपा अमेरिका कप के 108 साल के इतिहास में यह दूसरी बार है जब यह आयोजन दक्षिण अमेरिका के बाहर आयोजित किया जा रहा है। 2016 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने कोपा अमेरिका कप की मेजबानी की थी। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर क्लास अच्छी लगी और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।